हेलो एवरीवन, आप सभी का Cheezy Code में स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग arrow functions के बारे में बात करेंगे, देखेंगे कि arrow functions क्या होते हैं, क्या डिफरेंस है arrow function और normal function में। तो शुरू करते हैं हमारा लेक्चर। तो अभी तक जितने भी हमने फंक्शंस बनाए हैं, या तो हमने फंक्शन डिक्लेरेशन का यूज़ किया है या फंक्शन एक्सप्रेशन का यूज़ किया है। तो इन दोनों फंक्शंस में कोई डिफरेंस नहीं है, बट लिखने का तरीका थोड़ा सा डिफरेंस होता है। यहाँ पे हम लोग एनोनिमस फंक्शन बनाते हैं, ये हमारा एनोनिमस फंक्शन है, उसको हमने वेरिएबल में असाइन किया है, इसलिए हमने इसको फंक्शन एक्सप्रेशन बोला है क्योंकि ये हमारा एक्सप्रेशन है। तो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि arrow functions क्या होते हैं। तो इसको कोड के थ्रू ही समझेंगे। तो ये मेरा एक सिंपल फंक्शन है जो कि मुझे दो नंबर्स का सम निकाल के देता है। ये हमारा एनोनिमस फंक्शन है, मतलब ये फंक्शन एक्सप्रेशन का यूज़ करके हमने बनाया है। तो देखते हैं इसके लिए अगर हमें arrow function बनाना है तो कैसे बनाएंगे। तो इसको यहाँ से मैं कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे हम लोग इसको पेस्ट कर देंगे। तो सिंपल है, फंक्शन कीवर्ड को रिमूव करना है यहाँ से, और इसके एंड में मतलब पैरामीटर्स के बाद हमें यहाँ पे एक फैट एरो लगाना है। तो यहाँ पे मैं इक्वल टू का साइन लगाऊंगा, उसके बाद यहाँ पे ग्रेटर देन का साइन लगाऊंगा। तो ये हमारा एक फंक्शन रेडी हो चुका है जिसको हम लोग arrow function कहते हैं। तो सिंपल ही कॉन्सेप्ट है, फंक्शन कीवर्ड को रिमूव किया है यहाँ से और यहाँ पे हमने एरो लगा दिया है, बाकी सब कुछ सेम है यहाँ पे। तो अगर मैं इसको लॉक कराता हूँ तो इसको यहाँ पे मैं सम टू नाम दे देता हूँ और इसको यहाँ पे प्रिंट कराते हैं। तो यहाँ पे आप आउटपुट देख सकते हैं सेवन लिखा रहा है, यानी इसने सम कर दिया उसका। तो इस तरीके से हम लोग arrow functions डिफाइन करते हैं। तो इसको हम लोग और सिंप्लीफाई कर सकते हैं। तो इसको यहाँ से कॉपी कर लेते हैं और इसका एक थर्ड वेरिएशन देखते हैं। तो यहाँ पे मैं इसमें सम थ्री कर देता हूँ इसको। अब इस वाले फंक्शन के अंदर हमारे पास सिर्फ एक ही स्टेटमेंट है ए प्लस बी की। तो इसको मैं यहाँ पे डायरेक्ट भी लिख सकता हूँ, यहाँ पे मैं इसको डायरेक्टली रिटर्न कर सकता हूँ और इसको यहाँ से रिमूव कर देते हैं। तो इस तरीके से भी हम लोग इसको लिख सकते हैं। यहाँ पे हम लोग ए प्लस बी को टोटल में डाल रहे थे, बट यहाँ से इसको डायरेक्टली रिटर्न किया है। तो arrow functions क्या कहते हैं, ऐसे फंक्शंस जिसके अंदर सिर्फ एक ही स्टेटमेंट हो, उसको आप और सिंप्लीफाई कर सकते हो। वहाँ पे आपको रिटर्न लगाने की भी जरूरत नहीं है, ना यहाँ पे ये ब्रेसेस लगाने की जरूरत है। तो इसको चेंज करता हूँ यहाँ पे मैं, तो ये वाले ब्रेसेस रिमूव कर देते हैं और इसको सिंगल लाइन में ले आते हैं। इस रिटर्न कीवर्ड को भी मैं यहाँ से रिमूव कर दूंगा और ये जो एंड वाला ब्रेसेस है इसको भी रिमूव कर देते हैं। तो इस तरीके से भी हम लोग एक फंक्शन डिफाइन कर सकते हैं। तो ये तीनों फंक्शंस जो है आइडेंटिकल हैं, मतलब इनमें कोई डिफरेंस नहीं है, तीनों एक ही काम कर रहे हैं, दो नंबर्स का सम निकाल रहे हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना कंसाइज हो गया है, लिखने का तरीका थोड़ा सा सिंपल हो गया है। सिंपली हमें फंक्शन कीवर्ड को रिमूव करना है और हमारे पैरामीटर्स के बाद हमें एक arrow function लगाना है। और अगर हमारे फंक्शन के अंदर सिर्फ एक ही एक्सप्रेशन है उसको हम लोग यहाँ पे डायरेक्टली लिख सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरीके से मैं इसको लिख सकता हूँ। ये बाय डिफ़ॉल्ट रिटर्न हो जाएगा, यानी ये इम्प्लिसिट रिटर्न है। तो वन लाइनर फंक्शंस के केस में arrow function में हमें रिटर्न लिखने की ज़रूरत नहीं होती, हमें कुछ करना नहीं पड़ेगा, एक्सप्लिसिटली रिटर्न नहीं लिखना पड़ेगा, ये अपने आप रिटर्न हो जाएगा, मतलब इसका जो आउटपुट होगा वो अपने आप रिटर्न हो जाएगा। तो अगर मैं यहाँ पे सम थ्री कॉल करता हूँ और यहाँ पे पैरामीटर्स चेंज कर देते हैं, इस बारी यहाँ पे फोर और फोर कर देते हैं, तो यहाँ पे आप देखेंगे एट आउटपुट आ रहा है, जो कि ये सही इवेल्युएट कर रहा है। सिमिलरली अगर मैं यहाँ पे इसको फाइव कर देता हूँ तो ये मुझे बिल्कुल सही आउटपुट देगा, नाइन आ रहा है। तो इस तरीके से हम लोग arrow functions का यूज़ करते हैं। तो आगे बढ़ते हैं और सिंगल पैरामीटर्स वाले फंक्शन बनाते हैं। तो इस कोड को थोड़ा सा क्लीन अप कर देते हैं।
तो यहाँ पे एक और फंक्शन बनाते हैं स्क्वायर के नाम से, और इसको यहाँ पे मैं फंक्शन असाइन करूँगा। यहाँ पे हम लोग ए पास करेंगे तो वो उसका स्क्वायर निकाल के दे देगा। यहाँ से हम लोग रिटर्न कर देंगे ए इंटू ए। तो जो भी नंबर आप इसे पास करोगे उसका वो स्क्वायर निकाल के दे देगा आपको। तो इसको कॉल करा के दिखाता हूँ यहाँ पे स्क्वायर, और यहाँ पे मैं पास करता हूँ फोर। इस वाली लाइन को रिमूव कर देते हैं और रन करते हैं इसको। तो यहाँ पे आप आउटपुट देख सकते हैं सिक्सटीन आ रहा है, मतलब four into four is sixteen, तो सिक्सटीन आउटपुट में आ रहा है। तो देखते हैं इसको arrow function में कैसे कन्वर्ट करेंगे। तो इसको कॉपी कर लेते हैं यहाँ पे, सिंपल है। इसको यहाँ पे मैं स्क्वायर टू नाम दे देता हूँ। इस फंक्शन कीवर्ड को रिमूव कर देते हैं यहाँ से, और इसके एंड में यहाँ पे फैट एरो लगा देंगे। तो इस तरीके से हम लोग arrow function बनाते हैं। अब यहाँ पे भी हमारे पास सिंगल एक्सप्रेशन है, तो इन ब्रेसेस को यहाँ से रिमूव कर देते हैं। इस वाले ब्रेसेस को भी रिमूव कर देता हूँ और ये रिटर्न कीवर्ड को भी रिमूव कर देते हैं यहाँ से। तो इस तरीके से हम लोग arrow function की मदद से इसको सिंप्लीफाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे इसको कॉल करते हैं स्क्वायर टू के साथ, और यहाँ पे मैं वैल्यू पास करूँगा फाइव। तो यहाँ पे आप आउटपुट देख सकते हैं ट्वेंटी फाइव आया है। तो ये हमारा सिंगल पैरामीटर वाला फंक्शन है जिसके अंदर हमारे पास सिंगल पैरामीटर आ रहा है। तो arrow function के केस में इसको और सिंप्लीफाई कर सकते हैं। तो इसको सिंप्लीफाई करके दिखाता हूँ। इसको कॉपी कर लेते हैं, स्क्वायर थ्री कर देते हैं इसको, और सिंगल पैरामीटर के केस में इन वाले ब्रैकेट्स को भी रिमूव कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इन ब्रैकेट्स को रिमूव कर देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरीके से भी हम लोग स्क्वायर फंक्शन लिख सकते हैं। तो इसको कॉल करके दिखाता हूँ, स्क्वायर थ्री, और यहाँ पे इसको सिक्स के लिए कॉल करते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे थर्टी सिक्स आउटपुट आ रहा है। तो इस तरीके से अगर हमारे पास सिंगल पैरामीटर वाला फंक्शन होगा तो वहाँ पे हमें ब्रैकेट्स लगाने की भी ज़रूरत नहीं है। तो देख सकते हैं आप कितना कंसाइज हो गया हमारा फंक्शन। इनको हम लोग lambdas भी कहते हैं। तो ये था हमारा arrow functions के बारे में। तो एक और एग्जांपल देखते हैं जिसके अंदर कोई भी पैरामीटर नहीं है। तो यहाँ पर लिखता हूँ प्रिंट मैसेज, ये एक normal function बनाते हैं पहले। यहाँ पे आप देख सकते हैं कोई भी पैरामीटर नहीं है इसके अंदर, और यहाँ पे मैं कंसोल डॉट लॉग लगाता हूँ हेलो Cheezy Code. तो इस तरीके से हमारा एक सिंपल फंक्शन है जिसके अंदर कोई भी पैरामीटर नहीं है। तो देखते हैं इसको arrow function में कैसे लिखेंगे। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ प्रिंट मैसेज टू। अब यहाँ पे हम लोग arrow function डिफाइन कर रहे हैं तो हमें फंक्शन कीवर्ड का यूज़ नहीं करना है। यहाँ पे मैं डायरेक्टली ब्रैकेट्स लगाऊंगा। तो ये वाले जो हमारे ब्रैकेट्स हैं ये हमारे आर्गूमेंट्स वाले ब्रैकेट हैं, ये वाले ब्रैकेट्स हैं हमारे, तो वो मैंने यहाँ पे लगा दिए। उसके बाद मैं अपना एरो डिफाइन करूँगा। तो इस तरीके से हम लोग एरो डिफाइन करेंगे और यहाँ पे डायरेक्टली कंसोल डॉट लॉग लिख दूंगा hello Cheezy Code from arrow लिख देते हैं यहाँ पे। तो इस तरीके से हम लोग इस फंक्शन को arrow function में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो इसको रन करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आप आउटपुट देख सकते हैं hello Cheezy Code from arrow लिखा आ रहा है। तो एक बार दोबारा से रिपीट करता हूँ कि क्या क्या हुआ है इसके अंदर। तो अगर आपके पास मल्टीपल स्टेटमेंट्स वाला फंक्शन है, जैसा कि इस केस में था हमारे पास, तो यहाँ पे हम लोग डायरेक्टली सिर्फ एरो लगा देंगे और फंक्शन कीवर्ड को रिमूव कर देंगे। यहाँ पे हमारे पास एक्सप्लिसिट रिटर्न है, यहाँ पे हमने रिटर्न खुद से लगाया है। अब इसके अंदर हमारे पास एक ही एक्सप्रेशन था, तो हम इसको इस तरीके से भी लिख सकते हैं। ये हमारा इम्प्लिसिट रिटर्न है, मतलब हमें रिटर्न कीवर्ड लिखने की भी जरूरत नहीं है, ना ब्रेसेस लगाने की जरूरत है। डायरेक्टली हम लोग सिंगल लाइन में उसका एक्सप्रेशन लिख देंगे और ये हमारा सम थ्री रेडी हो जाएगा। अब हमारा सिंगल पैरामीटर वाला अगर फंक्शन होगा तो हम लोग उसको इस तरीके से लिख सकते हैं, और सिंगल पैरामीटर के केस में हम लोग यहाँ पे ब्रैकेट्स अवॉइड कर सकते हैं, मतलब यहाँ पे हमें ब्रैकेट्स लगाने की जरूरत नहीं है। तो ये हमारा एक सिंपल सिंगल पैरामीटर वाला फंक्शन है।
नो पैरामीटर्स के केस में मतलब जीरो पैरामीटर्स अगर होंगे आपके तो आपको यहाँ पे ब्रैकेट्स लगाना ज़रूरी है, जो एक एम्प्टी ब्रैकेट्स होंगे आपके, और उसके बाद अपना फंक्शन लिख सकते हो। तो इस तरीके से हमने यहाँ पे एक फंक्शन लिखा है। तो इसके अंदर भी हम लोग मल्टीपल स्टेटमेंट्स का यूज़ कर सकते हैं। तो उसके लिए हमें यहाँ पे ब्रैकेट्स लगाने पड़ेंगे और इस तरीके से हमें हमने मल्टीपल स्टेटमेंट्स लिखनी होंगी। तो अगर इसका एक एग्जाम्पल दिखाऊँ, और इस तरीके से आप यहाँ पे मल्टीपल स्टेटमेंट्स लिख सकते हो। तो आप देख सकते हो जीरो पैरामीटर वाला फंक्शन है हमारा, और इसके अंदर हमारे पास मल्टीपल स्टेटमेंट्स हैं। तो इस तरीके से हम लोग मल्टीपल स्टेटमेंट्स वाला एक arrow function लिख सकते हैं। तो इसको रन करके दिखाता हूँ। प्रिंट मैसेज थ्री तो यहाँ पे आप आउटपुट देख सकते हैं। तो इस तरीके से हमारा arrow function काम करता है। तो अब बात आती है कि इसके एडवांटेजेस क्या है। मतलब normal function भी ऐसे ही काम कर रहा था, हमने arrow function बना दिया, बस एक फंक्शन कीवर्ड रिमूव करना पड़ा, थोड़े से की स्ट्रोक्स बच गए। तो पहला एडवांटेज तो यही है कि इसका कंसाइज Syntax है, मतलब कम शब्दों में हम लोग ज़्यादा लिख पा रहे हैं। सिंगल लाइन वाले जो हमारे फंक्शंस हैं वो आप देख सकते हैं, इस तरीके से हम लोग लिख सकते हैं। कंसाइज हो गया है, कम शब्द लिखने पड़ेंगे। दूसरा एडवांटेज क्या है? दूसरा एडवांटेज इसका ये है कि हम लोग इम्प्लिसिट रिटर्न कर सकते हैं, मतलब हमें रिटर्न कीवर्ड भी नहीं लिखना पड़ेगा। अगर सिंगल एक्सप्रेशन वाला फंक्शन है तो वो अपने आप रिटर्न हो जाएगा, तो उसकी जो वैल्यू है वो अपने आप रिटर्न हो जाएगी, जैसे कि इस केस में हो रही थी, यहाँ पे हमने रिटर्न नहीं लिखा है। तो ये थे हमारे दो बेनिफिट्स, कंसाइज है और इम्प्लिसिट रिटर्न है। तीसरा इसका एक इंपॉर्टेंट बेनिफिट है हमारा, जो कि है this keyword का। तो लास्ट की कुछ वीडियोस में मैंने बताया था कि जब भी हम लोग एक फंक्शन कॉल करते हैं तो JavaScript हमारे लिए दिस को बाइंड करता है। मतलब ऐसे फंक्शंस जो फंक्शन से डिफाइंड हो, मतलब कोई arrow function ना हो, तो उसमें JavaScript हमारे लिए दिस को बाइंड करता है। बट arrow function के केस में JavaScript हमारे लिए दिस को बाइंड नहीं करता है। तो इसके लिए एक एग्जांपल देखते हैं, क्लियर हो जाएगा। तो इस कोड को मैं ऐसे रिमूव कर देता हूँ और यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट बनाते हैं, let O B J equal to. तो यहाँ पे मैंने एक सिंपल ऑब्जेक्ट बनाया जिसके अंदर हमारे पास एक फर्स्ट नेम प्रॉपर्टी है, लास्ट नेम प्रॉपर्टी है, और ये मैंने दो मेथड्स बनाए हैं जिसमें हमने सबसे पहले normal function का यूज़ किया है जो हमारा गेट फुल नेम है, और दूसरा फंक्शन मैंने बनाया गेट एरो फुल नेम, जहाँ पे मैंने arrow function का यूज़ किया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरीके से हमने arrow function बनाया है। दोनों के अंदर मैंने दिस का यूज़ किया है। तो इनको कॉल करके देखते हैं। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ O B J dot get full name. सबसे पहले गेट फुल नेम को कॉल करते हैं और इसके बाद arrow function को कॉल करते हैं गेट एरो फुल नेम। तो यहाँ पे आप आउटपुट देख सकते हैं। जब हमारा normal function कॉल हुआ है तो उसने मुझे यहाँ पे जॉन डो दिया है, और जब हमने arrow function यूज़ किया है तो यहाँ पे हमारे पास अनडिफाइंड अनडिफाइंड आ रहा है। तो ऐसा क्यों हो रहा है? तो जैसे कि मैंने अभी बताया था कि जब भी हम arrow function को कॉल करते हैं तो JavaScript हमारे this keyword को बाइंड नहीं करता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने एक normal function कॉल किया गेट फुल नेम, उसमें हमने फंक्शन कीवर्ड का यूज़ किया था। तो जब मैंने इसको कॉल किया तो ये हमारा normal function था, तो JavaScript ने इसकी दिस की वैल्यू को इस ऑब्जेक्ट पे पॉइंट करा दिया। मतलब इस समय जो दिस की वैल्यू होगी वो हमारा ओबीजे होगा। तो ओबीजे पे तो हमारे पास फर्स्ट नेम वाली प्रॉपर्टी है और ओबीजे पे हमारे पास लास्ट नेम वाली प्रॉपर्टी भी है, इसलिए हमारे पास जॉन डो लिखा गया। बट उसके बाद मैंने ये arrow function कॉल किया है और arrow function के केस में हमारा दिस बाइंड नहीं होता है।
तो दिस जो हमारा ओबीजे को पॉइंट नहीं कर रहा है, तो जो भी यहाँ पे दिस की वैल्यू होगी उसमें वो फर्स्ट नेम लास्ट नेम ढूंढेगा, उसको वो मिलेगा नहीं, तो यहाँ पे आउटपुट आ जाएगा आपका अनडिफाइंड अनडिफाइंड। तो यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग दिस करते हैं, देखते हैं क्या आउटपुट आता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे हमारे पास विंडो ऑब्जेक्ट आ रहा है, तो विंडो पे हमारे पास फर्स्ट नेम लास्ट नेम वाली प्रॉपर्टी नहीं है, इसलिए हमारे पास अनडिफाइंड अनडिफाइंड लिखा है। तो अगर मैं यहाँ पे विंडो पे एक फर्स्ट नेम वाली प्रॉपर्टी बना देता हूँ जेसन, और दोबारा से इसको रन करते हैं, तो यहाँ पे आप देखेंगे जेसन लिखा आ गया है, क्योंकि हमने यहाँ पे दिस डॉट फर्स्ट नेम किया था। यहाँ पे हमारे पास विंडो ऑब्जेक्ट था, तो विंडो पे हमारे पास फर्स्ट नेम वाली प्रॉपर्टी हमने डिफाइन कर दी जेसन, तो इसलिए यहाँ पे जेसन अनडिफाइंड लिखा रहा है। तो अगर इसे आसान शब्दों में बोलूँ, जहाँ पे भी मैंने ये फंक्शन डिफाइन किया है उस समय जो दिस की वैल्यू होगी वही हमारे इस फंक्शन के अंदर की दिस की वैल्यू होगी, हमारा दिस जो है वो रीबाइंड नहीं होगा। तो अगर मैं यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग दिस करता हूँ तो यहाँ पे आप देखेंगे हमारे पास विंडो ऑब्जेक्ट आएगा। अब arrow function के केस में हमारा दिस जो है वो बाइंड नहीं होता है, इसलिए ये वाला जो दिस है हमारा वो हमारा विंडो ऑब्जेक्ट है। तो इस तरीके से ये arrow functions काम करते हैं। तो टेक्निकल टर्म्स में इसको लेक्सिकल स्कोप कहते हैं। तो लेक्सिकली जहाँ पे भी हमारा फंक्शन डिफाइंड होगा उस समय जो दिस की वैल्यू होगी वही हमारे इस फंक्शन के अंदर की दिस की वैल्यू होगी। तो arrow functions का और भी यूज़ देखेंगे आगे, जैसे कि सेट टाइम आउट के साथ देखेंगे एक बारी और डॉम एलिमेंट्स के साथ देखेंगे। बट arrow functions के केस में एक बात ज़रूर याद रखें कि जो आपका दिस है वो बाइंड नहीं होता। तो ये था हमारा arrow functions के बारे में। तो arrow function पे ऑलरेडी एक वीडियो बना हुआ है हमारे चैनल पे, तो आप उसे देख सकते हैं। इवन एक पूरी ES6 की प्लेलिस्ट है जिसको आप फॉलो कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें। अगर अभी तक आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। आप हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, आप हमारी साइट पे भी विजिट कर सकते हैं Cheezy Code डॉट कॉम। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग, आपका दिन शुभ हो, धन्यवाद।
ये लैंग्वेज भी सीख लो, वो लैंग्वेज भी सीख लो, जीवन एक रेस है, ऊपर चढ़ना सीख लो, हो जाए जब सब कुछ घुट घुट मरना सीख लो, उठा के बस्ता नाप के रास्ता, हर कोई चला है आईटी में, IT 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 में, IT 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 IT.